बारह और तेरह जुलाई के current affairs MCQ के फॉर्म में हम डिस्कस कर रहे हैं, तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, who has won the Wimbledon men's single title in July 2022। देखो, विम्बलडन जो 2022 वाला जुलाई के जुलाई के महीने में अभी हुआ है। विम्बलडन सबसे पहले समझिए होता कहाँ पे, ये होता है इंग्लैंड में, इंग्लैंड में होता है। 2022 वाला विनर रहे हैं नोवाक जोकोविच। नोवाक जोकोविच ये इनका इक्कीसवां ग्रैंड स्लैम अवार्ड है। ग्रैंड स्लैम अवार्ड का मतलब होता है जो चार अवार्ड होते हैं ना, एक ये वाला, फिर ऑस्ट्रेलियन, यूएस और एक होता है फ्रेंच, ये चारों मिला के जो जो ज़्यादा जीतता है, तो सबसे ज़्यादा ग्रैंड स्लैम अवार्ड जीते हुए हैं कौन, राफेल नडाल, ये जीते हुए हैं बाईस, इनका हो गया है इक्कीस। ठीक है, तो ये मे बी इन फ्यूचर इनको पीछा कर दे। उसके अलावा राफेल नडाल का ये मे बी तेईसवां भी हो सकता था, क्योंकि ये आपको पता है सेमीफाइनल में बिना खेले बाहर हुए हैं, क्योंकि उनको चोट लग गया था, बिना खेले बाहर हुए हैं। किससे, ऑस्ट्रेलिया के एक थे निक, निक के साथ इनका सेमीफाइनल होने वाला था, ये बाहर हो गए। तो जीते कौन है, नोवाक जोकोविच। नोवाक जोकोविच के लिए कई याद रखना है, ये ये इनका सातवां विम्बलडन था। विम्बलडन सबसे ज़्यादा जीतने वाले हैं रोजर फेडरर, वो है आठ। और सबसे ज़्यादा मैच जीतने वाले प्लेयर कौन है पूरे ग्रैंड स्लैम में, ये है अस्सी मैच जीत चुके हैं नोवाक जोकोविच। सबसे ज़्यादा मैच जीतने वाले कौन है, नोवाक जोकोविच। अभी राफेल नडाल, इससे पहले फ्रेंच ओपन हुआ है, फ्रेंच में अभी राफेल नडाल ने जीता है बाईसवां, लेकिन इसमें सेमीफाइनल से बाहर हो गए चोट के कारण। क्लियर। सेकेंड क्वेश्चन है, which company will be the sports performance and lifestyle partner of Indian Olympic Association for upcoming Commonwealth, Asian and Olympic game. ये गेम सब होने वाला है ना, तो इंडिया का स्पोर्ट्स परफॉर्मेंस और लाइफस्टाइल पार्टनर कौन सी कंपनी रखने वाली है, ये बात याद रखिए, ये है जे एस डब्ल्यू इंस्पायर। कभी कभी ये पूछ देते हैं कंपनियों का नाम कि कौन सा है, ठीक है ना। ये किस किस गेम के लिए, तीन गेम के लिए मैन कॉमनवेल्थ जब 2022 में होने वाला है बर्मिंघम में, ये भी याद रखने वाला है। उसके अलावा इस बारी वुमेंस क्रिकेट टीम को भी एंट्री मिला है, तो पहली बार क्रिकेट को आ, क्रिकेट को डाला गया है किसमें, ओलंपिक कॉमनवेल्थ में। इन फ्यूचर ओलंपिक में भी डाल दिया जाए, लेकिन अभी किस में डाला गया है, बर्मिंघम में होने वाला है कॉमनवेल्थ गेम, उसमें डाला गया है क्रिकेट को। इसके अलावा एशियन गेम जो कि होंजू में होने वाला है 2022 में, उसके अलावा पेरिस में जो 2024 में ओलंपिक होने वाला है, उस सब के लिए।
ठीक है, ए, अ, अभी एक चीज़ और आपसे पूछ रहा हूँ कि इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन के प्रेसिडेंट कौन है अभी? अनिल खन्ना जी प्रेसिडेंट है, अनिल खन्ना। फाउंडेशन स्टोन कब रखा गया था इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन के? 1927 में। सेक्रेटरी जनरल है राजीव मेहरा, ठीक है ना, राजीव मेहरा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अभी एक फार्मूला वन रेसिंग रेस हुआ है, कहाँ पे? नाम है Austrian F one grand prix. इसके विनर कौन रहे हैं? इसके विन, विनर रहे हैं Charles Leclerc, Charles Leclerc winner रहे हैं। ये फेरारी रेसर है चार्ल्स लेक्रेक, ठीक है ना। और ये 10 जुलाई को मैच हुआ था, याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट है, व्हिच इंडियन इंडिजीनस, बहुत इंपॉर्टेंट, पहला इंडिजीनस एयरक्राफ्ट कैरियर है। एयरक्राफ्ट को जो कैरियर करता है, पहला इंडिजीनियस एयरक्राफ्ट कैरियर है। इसका नाम क्या है? और इन्होंने अब, इसने अभी क्या किया, फोर्थ फेज का सी ट्रायल कंप्लीट किया है। अब एक आध महीने में ये, अ, फू-, पूरी तरह फंक्शनल हो जाएगा और चला जाएगा नेवी के पास। इसका नाम है आई एन एस विक्रांत, ठीक है ना, आई एन एस विक्रांत। ये आई एन एस विक्रांत हमने नाम पता है कहाँ से रखा है? आई एन एस विक्रांत नाम के एक और हमारे पास था, उसी के नाम से हमने रखा है। ये पहला इंडिजिनस एयरक्राफ्ट कैरियर है। इसको बनाया किसने? कोची शिपयार्ड लिमिटेड ने बनाया। किसके लिए? इंडियन नेवी के लिए, ठीक है। इससे पहले हमारा पहल समझ भारत का पहला, अ, जो एयरक्राफ्ट कैरियर है वो किसने, अब उसका नाम था विक्रांत। तो विक्रांत हमने खरीदा था, परचेज किया था, तो उसी के नाम पे हमने विक्रांत रखा है, क्योंकि ये विक्रांत अब रिटायर हो चुका है, तो इसी के नाम पे हमने नया जो खुद से बनाया, किसने बनाया? कॉप कोची शिपयार्ड लिमिटेड ने, उसका नाम रखा। तो इंडिया उस कुछ सेलेक्टेड ग्रुप में मिल गया है जो अपना, जिनमें कैपेबिलिटी है कि वो बना सकते हैं अपना एयरक्राफ्ट कैरियर। उसमें कौन-कौन से देश आता है? US, UK, Russia, Italy, France, Japan और चाइना, ठीक है ना। अभी इंडिया के पास एयरक्राफ्ट कैरियर एकमात्र है जिसका नाम है आई एन एस विक्रमादित्य। ये हमने रसिया से परचेज किया था, ठीक है ना। पहला था एक, एक पहला जो था आई एन एस विक्रांत था, लेकिन अब वो रिटायर हो चुका है, ये पत-, पता होना चाहिए आपको। और अभी करेंटली जो फंक्शन है वो है आई एन एस विक्रमादित्य एकमात्र, एक और हो जाएगा तो थोड़ा सा हमारा नेवी और ज़्यादा पावरफुल हो जाएगी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has become the youngest person to complete the analog astronaut program। एक प्रोग्राम है कहाँ पे? At the analogue astronaut training centre Poland में होता है। तो ये प्रोग्राम को सबसे यंगेस्ट पर्सन जिन्होंने इसको कंप्लीट किया उनका नाम है जानवी डांगेटी। ये मात्र 19 साल की लेडी है, ठीक है। ये पूरे, अ, दुनिया में सिर्फ छः पर्सन है जिन्होंने ये कंप्लीट किया है, मतलब जिनको ये मौका मिला जिन्होंने कंप्लीट किया, ये बात याद रखिएगा। तो कुछ हम अपने Course के बारे में बताते हैं। ये crown का Course है, बहुत फेमस Course है, बहुत चल रहा है, और ये BPSC का Course है, इसको आप ज्वाइन कर सकते हो। ये NCERT का Course है, अब इसमें वीडियो डालना शुरू हो गया है, वीडियो अपलोड होना शुरू हो गया है, अब इसको ज्वाइन कर सकते हैं। Ghatna Chakra की Course है, ये भी है, ज्वाइन कर लेना आप लोग। नंबर है 9582062485। बहुत अच्छा क्वेश्चन है कि एक कंट्री के रिसर्चर ने एक नया मटेरियल खोज निकाला है। उस मटेरियल का नाम एक्चुअली है single crystalline scandium nitride. Single crystalline scandium nitride. इसने क्या किया है, सिंगल क्रिस्टलाइन स्कैंडियम नाइट्राइड, इसका मेन काम क्या होगा कि ये इंफ्रारेड लाइट को कन्वर्ट करेगा रिन्यूएबल एनर्जी में, इंफ्रारेड लाइट को रिन्यूएबल एनर्जी में कन्वर्ट करेगा, ठीक है ना, इंफ्रारेड लाइट को रिन्यूएबल एनर्जी में कन्वर्ट करेगा, ये बात याद रखिएगा। मेन इसका फ़ायदा होगा सोलर और थर्मल एनर्जी के हार्वेस्टिंग में। और बनाया कौन है, कौन ये कंपनी, एक बेंगलुरु की एक रिसर्च है, कंपनी है, मतलब ऐसा बोल सकते हो ऑर्गेनाइजेशन है, जिसका नाम है Jawaharlal Nehru centre for advance scientific research, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है नेशनल मॉन्यूमेंट्स अथॉरिटी। ये इसका काम होता है कि किसी भी साइट को ये डिक्लेयर कर सकती है मॉन्यूमेंट्स ऑफ नेशनल इम्पोर्टेंस। तो दो साइट है, ये दोनों साइट किससे किनसे रिलेटेड है पता है? ये दोनों साइट रिलेटेड है बी आर अंबेडकर साहब से। इन दोनों साइट का नाम है, एक का नाम है संकल्प भूमि बानियन ट्री कैंपस वडोदरा में। संकल्प भूमि, संकल्प लेने का, संकल्प किस चीज़ का कि भाई इराडिकेट करते हैं हम किस चीज़ का, अनटचेबिलिटी वगैरह को। ये 1917 में उनका ये साइट बना था। उसके अलावा एक है प्रताप राव भोसले हाई स्कूल, ये महाराष्ट्र में है, यहाँ भी इनका एक साइट है। तो इन दोनों साइटों को क्या किया गया है, नेशनल इम्पोर्टेंस का दर्जा दिया गया है। मॉन्यूमेंट्स ऑफ नेशनल इम्पोर्टेंस कौन दी है, नेशनल मॉन्यूमेंट्स अथॉरिटी, ठीक है ना, कोई दिक्कत नहीं। और भी काम किया जाता है नेशनल मॉन्यूमेंट्स को, मॉन्यूमेंट्स को प्रिजर्व करने से रिलेटेड। अभी नेशनल मॉन्यूमेंट्स अथॉरिटी के चेयरमैन कौन है, तरुण विजय। किस मिनिस्ट्री के अंदर आएगी, ministry of culture, ministry of culture के अंदर आएगी, ठीक है।
world population day किस दिन मनाया जाता है? 11 जुलाई को मनाया जाता है world population day. थीम क्या है इस बार क्या थीम है? ये world of 8 billion, 8 billion population हो गया है हमारे पास। और अ, ए, सिर्फ इतना नहीं, और भी लिखा हुआ है, towards a resilient future for all, harnessing opportunity and enduring right and choice for all. ठीक है ना, मैं फिर से बोल देता हूँ, a world of 8 billion towards a resilient future for all, harnessing opportunities and enduring right and choice for all. चलिए, ये मनाता कौन है ये बात याद रखिए, ये यूएन डेवलपमेंट प्रोग्राम ने इसको स्टार्ट किया था। एक in which city union home minister Amit Shah has chaired the thirtieth meeting of northern zone council. Northern zone council होता है ना, हमें पता है ना, जोनल काउंसिल होता है, नदर्न, वेस्टर्न, ईस्टर्न, सेंटर और एक होता है नॉर्थ ईस्टर्न। तो ये सब कब आया था? 1956 में। वो कब आया था नॉर्थ ईस्टर्न वाला? ये आया था 1971 में। ये एक और ग्रुप है, ठीक है ना, जिसमें नॉर्थ में जितने भी राज्य हैं सबके चीफ मिनिस्टर आएंगे, गवर्नर आएंगे, कुछ मिनिस्टर आएंगे और हेड करते हैं जनरली होम मिनिस्टर, ठीक है, हेड करेंगे। तो इस बार जो नॉर्थ जोनल काउंसिल का मीटिंग कहाँ पे हुआ? ये हुआ जयपुर में। कहाँ हुआ? 9 जुलाई को भाई, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which company has become the first company in the country to receive the Bureau of Indian Standard certification. क्यों सर्टिफिकेशन मिला? लिथियम आयन सेल के लिए उनको सर्टिफिकेशन मिला है। इस कंपनी का नाम है गोदी इंडिया लिमिटेड, ठीक है ना, गोदी इंडिया लिमिटेड, याद रखिएगा। इसके फाउंडर है महेश गोदी, वो गोदी उनका सरनेम है। हेडक्वार्टर कहाँ पे? ऑब्वियसली मानक भवन ओल्ड दिल्ली में। डायरेक्टर जनरल है प्रमोद कुमार तिवारी। ये सब पूछेगा नहीं, ये किसका, ये सब हम बोल रहे हैं ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड का, ठीक है ना। इसका फाउंडेशन स्टोन रखा था 1986 में और मानक भवन में इनका, मानक भवन, मानक भवन में इनका मेन सेंटर है, हेडक्वार्टर। डायरेक्टर जनरल है प्रमोद कुमार तिवारी। एक एक्सप्रेसवे है जिसका नाम है which expressway is being developed as the first elevated ऊपर से urban expressway in India. Urban expressway, इसका नाम है द्वारका एक्सप्रेसवे। ये दिल्ली के द्वारका को जोड़ेगी हरियाणा के गुरुग्राम से, दिल्ली के द्वारका को जोड़ेगी, द्वारका को जोड़ेगी हरियाणा के गुरुग्राम से। इसका टोटल लेंथ है 29 किलोमीटर।
इसलिए इसको northern peripheral road peripheral road भी बोलते हैं, ये भी याद रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Which railway station has become the first railway station in India to be equipped with augmented reality screen? ये है छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनल, ठीक है। Which regulatory body in India has unveiled a rupees settlement system for international trade? ये कौन कर रहा है? आरबीआई, हम सबको पता है, ये न्यूज़ अभी बहुत न्यू है, ठीक है। Which bank has launch a metaverse based virtual lounge? Lounge वहाँ जब सब बैठते हैं ताकि वो अपने कस्टमर, अपने प्रोडक्ट को वर्चुअली दिखा सकते हैं अपने कस्टमर लोग को। ये है यूनियन बैंक ऑफ इंडिया ऐसे कर रहा है। लास्ट क्वेश्चन है, Which company has partner with Safran helicopter engine to develop a helicopter engine? किस कंपनी ने सैफरॉन हेलीकॉप्टर इंजन के साथ क्या किया है, एक एग्रीमेंट किया है कि उस ये बनाएंगे हेलीकॉप्टर। ये है हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड, ठीक है। तो इतना ही है। तो आप क्या करिए, एक सेकेंड, इस नंबर पे आप कॉल कर सकते हैं, आपको कोई कोर्स परचेज करना है तो, या कोई डाउट हो, कुछ भी फीडबैक देना हो तो भी मैसेज कर सकते हो, आराम से Contribute भी कर सकते हो, ठीक है। और कोर्स के लिए फ़ोन कर सकते हो, मैसेज कर सकते हो। चलिए, thank you, thank you so much.